प्रेम प्रकाश, पूजा सिंघल, वीरेंद्र राम जैसे जो है कि यहाँ भ्रष्ट अधिकारी को पैदा नहीं होने देना है।
tiger jairam mahto, आप आगे बढ़ो, हम आपके साथ हैं।
आई है और इसके साथ हम लोग संघर्ष के लिए तैयार हैं।
जी दादा।
तो एक एक विचार है, उस विचार अभी
जी।
बना करके jbkss जो पार्टी बना है उस पार्टी को मजबूती हम लोग कर देते हैं। उसके बाद मेरा पूरा विश्वास है
कि 24 में हम लोग कुछ चेंज करेंगे, शिक्षा, कृषि, कोई भी मैटर हो, सब में जी जान दे के हम लोग इसको चेंज करने का उम्मीद रखें।
के चंदा कनेक्शन करके पार्टी को मजबूत करेंगे और हर एक आदमी को समझाएंगे जे कि जे, jbkss है क्या चीज़।
जी।
कैसे मिला झारखंड, कैसे मिला झारखंड।
नमस्कार, जोहार। आप देख रहे हैं झारखंड प्लस यूट्यूब पर पलटू ऑफिशियल पर। अभी हम हैं राहे के धरती में और राहे में प्रखंड स्तरीय jbkss का विस्तार को लेकर यहाँ पे एक जन जागरण रखा गया था। जी हाँ, उसी को बैनर तले देख सकते हैं। तमाम जो ग्रामीण हैं, जो लोग हैं, jbkss का तो समर्थन करते हैं, जो समर्थन में आए हुए हैं, वो लोग जुटे हुए थे। जी हाँ, अभी राहे प्रखंड के तमाम जो लोगों से हम जानने की कोशिश करेंगे आखिरकार वो jbkss को किस तरह से अपना समर्थन देंगे और jbkss को आगे बढ़ाने में अपना किस तरह का भूमिका निभाएंगे। उसी बीच छात्र नेता और जेएसएसयू के प्रमुख devendranathmahto भी हैं और jbkss के केंद्रीय सदस्य भी हैं। इनसे सबसे पहले जानने से पहले हम तमाम लोगों से जानेंगे, क्योंकि अपनी माटी में अपनी आ, किस तरह से अपना योगदान देंगे। सबसे पहले कुछ दादा लोग हैं, इनसे जानने की कोशिश करते हैं। जोहार दादा।
जोहार।
jbkss का विस्तार को लेकर तमाम आप आ, जितने भी खतियानी हैं, तमाम लोग यहाँ पे जुटे हुए हैं और किस तरह से आप jbkss को समर्थन देंगे, आगे बढ़ाने में अपना सहयोग देंगे?
jbkss से सब लोग समर्थन इसलिए देंगे क्योंकि पार्टी हम लोग बहुत देखे हैं। हाँ, इस बार माटी का लड़ाई है, जो माटी का बात करेगा वही मेरा पार्टी है।
अभी आप लोग का बैठक रखा गया था आ, राहे प्रखंड में, किस तरह की बातें सामने आई जो आप लोग jbkss को विस्तार को लेकर आपके सामने आया?
सभी लोगों से ही विस्तार से बात आया कि जन जन से कि इस बार हम लोग jbkss को ही देखेंगे, जो भी देखना है।
jbkss को ही देखना है। आ, और भी लोग हैं। आ, जयराम दा, आ, सबसे पहले इस राहे की धरती में आपको स्वागत करते हैं और साथ ही jbkss को विस्तार को लेकर तमाम जनजागरण किया जा रहा है, किस तरह का देखते हैं इस धरती पे आपको कैसा लग रहा है कि आ, जिस तरह से लोगों का फीडबैक मिल रहा है कि किस तरह से हमें jbkss को आगे बढ़ाना चाहिए, क्या कुछ पॉजिटिव व्यू निकल के आया यहाँ से?
देखिए, लोगों में आक्रोश है और लोगों में आक्रोश है, एक दिन का आक्रोश नहीं है, ये 22 साल का आक्रोश है।
जी। जी।
और 22 साल का आक्रोश जो है बच्चे बच्चे में, बूढ़े बूढ़े में ये फूट के आ रहा है कि जितने लोगों को हमने देखा, जितने लोगों को सत्ता तक पहुंचाया, आज तक हमारे बारे में यानी गांव, घर, खतियान, खेत खलिहान के बारे में किसी ने आवाज़ नहीं उठाया।
जी।
झारखंडियों के हित के बारे में किसी ने नहीं सोचा। जो आज बलियारपुर से लेके आवाज़ आई है आपको इधर डोंबारी हिल तक, बलियारपुर से लेकर डोंबारी हिल तक एक ही आवाज़ आ रही है कि jbkss tiger jairam mahto आप आगे बढ़ो, हम आपके साथ हैं। हर बच्चों बच्चों में ये आ, गूंज रहा है।
क्यों jbkss का इतना ज़्यादा जन जागरण करना पड़ रहा है? हालांकि सत्ता में हमारी झारखंड के ही सरकार है, फिर क्यों इस तरह का विस्तार करना पड़ रहा है आप लोगों को?
देखिए, आज के दिन, आज के दिन में जो है एक लड़ाई है धन शक्ति, धन शक्ति और जनशक्ति की।
जी।
एक तरफ है बहुत अपार धन संपत्ति और धन शक्ति है, तो धन शक्ति के आगे देखते हैं अब हमारी एक एक जनशक्ति क्या कर पाती है। क्योंकि जन जन की आवाज़ है, जन जन से आवाज़ निकल रही है कि भाई इस बार जो है धन शक्ति को पछा पछाड़ करके जनशक्ति आगे निकलेगा।
क्या लगता है कि अभी राहे प्रखंड में आप एक जन जागरण का कार्यक्रम चला रहे थे, लोगों का किस तरह का रुझान देखने को मिला?
देखिए, लोगों का रुझान यही है, बार बार मैं एक ही बात कहना चाह रहा हूं कि जितने पलटू सरकार हैं, जितने बिकाऊ सरकार हैं, आज तक जो बिकने बिकाने का काम किया है, चाहे झारखंड अलग राज्य के समय बिके, चाहे नीति निर्धारण के समय बिके, हर समय जो है यहाँ की सरकार, यहाँ के स्थानीय विधायक, यहाँ के स्थानीय नेता बिकने का काम किए हैं। जो इस बार माटी की पार्टी जो jbkss है वो इस चीज़ को बचाएगी, इस पे पूरा उम्मीद कायम है।
जी। जी दादा जोहार।
हाँ जोहार।
और भी लोग हैं, इनसे जानने की कोशिश करते हैं। जोहार दादा।
जोहार।
jbkss को किस तरह से देखते हैं, क्योंकि jbkss का विस्तार को लेकर आप तमाम जो प्रखंड स्तरीय जो कार्यक्रम चला रहे हैं उसको लेकर आप आगे आए हैं, किस तरह से देखते हैं jbkss को?
देखिए, यहाँ का जो भाषा खतियानी और बाहरियों का जो यहाँ आगमन किया जा रहा है, यहाँ जो एक दलाली हो रही है, चाहे हमारे के छात्र छात्राओं का हो या तो किसान का हो, मजदूर का हो, और इस मुद्दा को हमारे यहाँ के मुख्यमंत्री हो चाहे यहाँ के अनेक मंत्री हैं, इस आवाज़ को आगे नहीं है।
जी।
और इस आवाज़ को बुलंद के साथ हमारे खतियानी भाषा, नहीं, झारखंडी भाषा खतियानी संघर्ष समिति इस बात को आगे लेकर आई है और इसके साथ हम लोग संघर्ष के लिए तैयार हैं।
झारखंडी भाषा का भी। जी दादा जोहार। jairam mahto कैसे देखते हैं, क्योंकि उसके जन जागरण में आप अपना समर्थन दे रहे हैं, jbkss को बढ़ाने में अपना सहमत दे रहे हैं, क्योंकि जिस बैनर के आप समीप हैं वो लगता है कि आप जयराम के समर्थन में आए हुए हैं। कैसे लगते हैं जयराम को, किस तरह से आप देखते हैं, क्या लगता है क्या होगा?
देखिए सर, jairam mahto एक एक विचार है, उस विचार अभी पूरा झारखंड के पूरा जन जन तक पहुंचाना है।
जी,
और आज हम लोग का राहे प्रखंड में यही जन जागरण के लिए हम लोग एकजुट हुए हैं।
मतलब एकजुट हुए थे जी। और भी दादा लोग हैं, jbkss के विस्तार में आप किस तरह से अपना समर्थन देंगे?
इतने भैया क्या बोलेंगे, हम तो जितना भी हम लोग भाई लोग हैं सबको मिलजुल के जयराम भैया को आगे बढ़ाएंगे।
जी, आ, सबसे पहले जोहार सर जी।
जोहार सर, आपका चैनल के माध्यम से हम बोल रहा हूँ।
jbkss के विस्तार को लेकर आप किस तरह से अपना व्यक्तिगत चीजों को रखना चाहेंगे और लोगों तक किस तरह से आप बातों को पहुंचाना चाहेंगे?
देखिए सर, jbsस जो जेबी, jbkss जो पार्टी बना है, ये झारखंड का नवनिर्माण के लिए बना है।
जी जी जी।
jairam mahto का जो विचार है, उन, उस विचार से पूरा झारखंडी एक छोटा बच्चा से लेके बुजुर्ग तक प्रभावित हो गया है। और जितने भी पुराने माने विधायक हो चाहे एमपी हो, उस एमपी से बहुत बगावत हो गया है और उन लोग को तेईस साल देख लिए हैं।
जी,
तेईस साल के अंदर में माने कुछ बदलाव नहीं है, झारखंड का कोई बदलाव नहीं कर पाया है। और हम लोग चाहते हैं बदलाव क्या, मान लीजिए कोई घर बनाते हैं तो घर बनाते हैं तो सबसे पहले हम लोग नक्शा बनाते हैं।
जी जी जी
जी हाँ, नक्शा बनाते हैं तब ये घर बनता है। लेकिन झारखंड का निर्माण करने के लिए, झारखंड को बढ़ाने के लिए, उसको उज्जवल बनाने के लिए, सुंदर बनाने के लिए कोई भी नक्शा अभी तक कोई नहीं बनाया। जितना भी पार्टी आया, जितना भी पार्टी हम लोग दो हज़ार के बाद से पार्टी भी हम लोग आए, माने मिला है झारखंड को, उस पार्टी लोग कभी भी भार माने झारखंड का नक्शा अभी तक नहीं बना पाया।
जी,
तो जब नक्शे नहीं बन पाया तो झारखंड क्या बनेगा? कोई घर को नक्शा बनाते हैं तो नक्शा के अनुसार सुंदर बनता है।
जी जी।
तो उसी प्रकार मेरे ख्याल से नक्शा बनना चाहिए झारखंड में, और बेहतर नक्शा बनने के बाद वो, अ, झारखंड का उज्जवल भविष्य बन सकता है।
क्या वो नक्शा jbkss बना पाएगी?
हम तो झारखंड दादा से यही बोलेंगे, अभी नहीं है लेकिन यदि सुनेंगे कभी तो मेरा सुझाव है कि पहले अच्छी तरह से नक्शा बना करके jbss जो पार्टी बना है उस पार्टी को, अ, मजबूती हम लोग कर देते हैं।
जी
उसके बाद मेरा पूरा विश्वास है कि, अ, नया नक्शा बन करके झारखंड का निर्माण अच्छी तरह से होगा।
जी, जोहार सर। अभी हमारे बीच और भी दादा लोग हैं, क्योंकि अभी jbkss एक पार्टी बन चुका है, उसको समर्थन देने के लिए आप आए हुए हैं, साथ में उसे एक फाइनेंशियल जो आर्थिक सपोर्ट होता है उसकी भी जरूरत पड़ेगी, क्योंकि वो गरीबी तबके से आते हैं जो भी इस आंदोलन को कर रहे हैं, किस तरह से आप उसको समर्थन देंगे?
जी जी।
हम लोग इसमें जी जान दे के समर्थन देने वाले हैं। इतना दिन 2023 बीतने वाला है, अभी तक हम लोग देखे हैं कि प्रखंड लेवल में हो या जिला लेवल में हो, पंचायत लेवल में हो, कहीं भी कोई सुविधा नहीं है, अभी तक कोई सुविधा नहीं है। आप देख देख सकते हैं, गांव में देख सकते हैं, कहीं भी देखिए, शिक्षा को लेकर देखिए, कृषि को लेकर देखिए, कोई भी मामला हो, आप ब्लॉक में जाइएगा, कोई भी कागज़ बनवाने के लिए जाइएगा, एक दिन में नहीं बनेगा आपका।
जी जी
ये सब मैटर आज 2024 पहुंचने वाला है, पाँच महीने बाद पहुंच जाएगा।
जी जी
इतना दिन तक कोई नहीं कुछ नहीं किया है। तो हम लोग को पूरा उम्मीद है देवेंद्र भैया के ऊपर और जयराम भैया के ऊपर कि 2024 में हम लोग कुछ चेंज करेंगे। शिक्षा, कृषि, कोई भी मैटर हो, सब में जी जान दे के हम लोग इसको चेंज करने का उम्मीद रखें।
जी जोहार। अभी हमारे बीच और भी दादा लोग हैं, इनसे भी जानने की कोशिश करते हैं। jbkss को विस्तार के लेकर आप किस तरह से समर्थन दिखाएंगे और समर्थन लोगों को आप जागरूक करने का काम करेंगे?
देखिए, आज जो जन जागरण पंचायत स्तर के लेकर हम लोग बैठक किए थे, इसमें हम लोग हर एक गांव-गांव, हर एक घर-घर जाके चंदा कनेक्शन करके पार्टी को मजबूत करेंगे और हर एक आदमी को समझाएंगे जे कि जे, jbkss है क्या चीज़, झारखंडी खतियानी भाषा संघर्ष समिति है क्या चीज़।
जी। जी।
हर एक आदमी का सुख दुख में साथ देंगे और जितना भी गलत नीति सरकार बनाई है उस सब का भी हर एक चीज़ का मतलब जागरूक करेंगे,
मतलब लोगों को जागरूक करने का काम करें।
जागरूक करना।
जी जोहार। आ, अभी हमारे बीच जेएसएसयू के प्रमुख छात्र नेता devendranathmahto हैं और इनका ही क्षेत्र ये आता है। सबसे पहले इनसे जानने की कोशिश करते हैं कि राहे प्रखंड में आकर किस तरह से लोगों को मोटिवेट किए हैं, क्योंकि मुख्य वक्ता के तौर पर यहीं थे। सबसे पहले जोहार।
जोहार जोहार, क्रांतिकारी जोहार।
किस, किस तरह से आप यहाँ पे राहे प्रखंड में आकर जिस तरह से jbkss को विस्तार को लेकर।